कक्षा चार के द्वितीय सत्र से हमने हिंदी शिक्षा की शुरुआत की थी। हिंदी शिक्षा की शुरुआत में हमने विभिन्न प्रवृत्तियों के जरिए हिंदी भाषा को समझने का यहाँ पर प्रयत्न किया है। मित्रों, हम सब ये अच्छी तरह से जानते हैं कि हिंदी भाषा की शिक्षा के लिए हिंदी के वर्ण, हिंदी के शब्द, रोजमर्रा के शब्दों का व्यवहारिक उपयोग, ये सब बातें हमें पता होनी चाहिए। और आज हम जो इकाई पढ़ने वाले हैं उसकी शुरुआत करने से पहले हमने कक्षा चार में जो जो सीखा है या हिंदी भाषा के बारे में जो भी जाना है उसका पुनरावर्तन करने के बाद ही हम आज कक्षा 5 की इकाई की शुरुआत करेंगे। तो मित्रों, हम सब ये भी अच्छी तरह से जानते हैं कि गुजराती और हिंदी के कई सारे वर्ण ऐसे हैं जो एक समान हैं और कुछ वर्ण ऐसे हैं जो भिन्न तरीके से लिखे जाते हैं। कक्षा चार में जब आपकी शिक्षा की शुरुआत हुई थी तब आपने ये समझा है कौन से वर्ण गुजराती के समान ही लिखे जाते हैं और कौन से वर्ण गुजराती से भिन्न तरीके से लिखे जाते हैं। तो आइए मित्रों, हम एक बार उस बात को दोहराते हैं और उसके बाद ही कक्षा 5 की शुरुआत करेंगे। तो देखिए, अब आपकी स्क्रीन पर आपको कुछ वर्ण यहाँ पर दिखाई देंगे, आप इन्हें अच्छी तरह से पहचानते हैं। तो देखते जाइए ये कौन-कौन से वर्ण हैं। आप देख रहे हैं कि आपकी स्क्रीन पर एक वर्ण यहां पर दिख रहा है। कौन सा वर्ण है मित्रों? हाँ बताइए जोर से जरा। हाँ, आप इसको अच्छी तरह से जानते हैं, ये वर्ण है ग। मित्रों, एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि यहां पर जो भी वर्ण आपको दिखाई देता है उसको आपको दोहराना भी है और अपनी कॉपी में लिखना भी है। इस वर्ण से बनने वाले शब्द भी मैंने यहां पर रखे हैं ताकि आप उन शब्दों को भी अपनी कॉपी में लिख सके और दोहरा सके। तो मित्रों, ये वाला जो वर्ण है वह है ग। अब ये दूसरा वर्ण है, ये कौन सा वर्ण है मित्रों? हाँ, ये है म, ये है म। बढ़िया। ये तीसरा वर्ण है, कौन सा है? हाँ, ये है प, और उससे बनने वाले दो शब्द भी मैंने यहां पर रखे हैं, तो आपको ये भी पढ़ने हैं और अपनी कॉपी में वर्ण को लिखना है। ये चौथा जो वर्ण है इससे भी आप अच्छी तरह से परिचित हैं, ये है कौन सा? न। तो ये है न। अगला जो वर्ण है ये है व। हाँ मित्रों, इस वर्ण को आप अच्छी तरह से जानते हैं, ये है कौन सा? र। कौन सा है? र है। और ये वाला कौन सा? ये स है। तो मैं इसको मित्रों आपको मेरे साथ दोहराते जाना है और अपनी कॉपी में लिखते भी जाना है। मैं बार-बार आपको ये बात याद करा रहा हूं कि आपको इन वर्णों को लिखना है। तो मित्रों, ये कौन सा वर्ण है? ट। कौन सा है? ट।
और ये वाला त। बढ़िया। और मित्रों ये कौन सा वर्ण है? ये है ग। और ये ये है थ। ये वर्ण कौन सा है मित्रों? कौन सा? स। ना। अच्छी तरह से बोलिए, सही बोलिए। ये है श। कौन सा है? श। और ये वाला जो आपने पहले बोला था, कौन सा है ये? स है। ये कौन सा है? स। मित्रों देखिए, यहां पर श और ये है स। ये वर्ण है ह। ये वैसे तो संयुक्ताक्षर है, लेकिन हम इसकी गिनती वर्ण में करते हैं। मित्रों देखिए, कौन सा वर्ण है? ग्न। नहीं नहीं नहीं, गुजराती में हम इसे ग्न बोलते हैं, लेकिन हिंदी में इसका उच्चार क्या होगा? ज्ञ होगा। क्या होगा? ज्ञ। बोलिए मेरे साथ एक बार फिर से, क्या बोले? ज्ञ। बहुत अच्छा। और ये वर्ण है य। ये कौन सा है? श। और ये भी संयुक्त वर्ण है, इसका उच्चारण भी गुजराती के समान ही होता है, क्ष। तो मित्रों आपने यहां देखा कि ये सारे जो वर्ण है गुजराती की समान ही यहां पर भी लिखे जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद गुजराती और हिंदी में एक सामान्य भेद है कि इन पर क्या लगता है तो शिरोरेखा। इन वर्णों पर आप शिरोरेखा लगाते हैं या आपको शिरोरेखा रखनी पड़ती है। दूसरी बात यह है कि इसकी जो पाई है उसको हम मोड़ते नहीं है, सीधी रखते हैं। तो मित्रों जब भी आप हिंदी का लेखन करें तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि हिंदी के हर एक वर्ण के ऊपर शिरोरेखा है और उसकी पाई को मोड़ा नहीं जाता। बहुत अच्छा। तो मित्रों हमने यहां पर ये समान वर्ण देखे। इसी प्रकार गुजराती में जो वर्ण लिखे जाते हैं उससे बिल्कुल भिन्न तरीके से भी कुछ वर्ण हिंदी में लिखे जाते हैं। ये कौन से हैं तो आइए जानते हैं। देखिए मित्रों, वैसे तो इस वर्ण से आप अच्छी तरह से परिचित हैं। क कौन सा वर्ण है ये? क। बहुत अच्छा। और ये ख। लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है कि कई बच्चे इसे र व पढ़ते हैं, लेकिन मित्रों ये कौन सा वर्ण है? ख है। कौन सा है? ख। और ये वाला है च, इसका उच्चारण हम करेंगे च। ये है ज, ये कौन सा है? ज। कुछ बच्चे इसे ब समझते हैं, लेकिन गुजराती का जो ब है इसी प्रकार से थोड़ी भिन्नता के साथ हिंदी में ज इस प्रकार से लिखा जाता है। और ये क्या है मित्रों? क्ष? नहीं नहीं नहीं, ये है ज, ये है ज। और ये ये अणा है। ये कौन सा वर्ण है? अणा है। तो मित्रों हमें ये बात यहां पर ध्यान में रखनी है कि गुजराती और हिंदी के समान रूप से लिखे जाने वाले कुछ वर्ण और असमान रूप से लिखे जाने वाले या भिन्न रूप से लिखे जाने वाले कुछ वर्ण कौन कौन से हैं। क्यों? क्योंकि लेखन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और लेखन करने के लिए उसकी पहचान हमें अच्छी तरह से होनी चाहिए। तो ये आपने मित्रों चौथी कक्षा में सीखा है। ये दो वर्ण आपको यहां पर दिखाई दे रहे हैं। पहला कौन सा है? द है। कौन सा है? द।
और उसके नीचे एक वर्ण है, क के समान ही दिखाई देता है, लेकिन ये क नहीं है। ये कौन सा वर्ण है? फ है। कौन सा वर्ण है? फ। और ये वाला तो ये है ब। ये कौन सा वर्ण है मित्रों? ब। और ये वाला कौन सा वर्ण है? ब। देखिए यहां पर जैसे हम गुजराती में म लिखते हैं उसी प्रकार से आता है, लेकिन उससे बिल्कुल भिन्न है, ये म नहीं है। इसलिए हमें ये पता होना चाहिए कि ब कैसे लिखा जाता है। और ये कौन सा वर्ण है? यह है ल। ये कौन सा वर्ण है? ल है। जैसे गुजराती में ब लिखते हैं लेकिन उससे भिन्न तरीके से लिखा जाता है, लेकिन हमें यह ध्यान रखना है कि इसका उच्चारण हमें क्या करना है यहां पर? ल, यानी कि इसकी पहचान हमें ल करनी है। मित्रों, इसी प्रकार से वाक्य प्रयोग का भी बहुत ही महत्व है। और जब हम किसी भी शब्द का वाक्य प्रयोग करते हैं तो हमें कौन सी बातें ध्यान में रखनी चाहिए। तो आप यहां पर देख रहे हैं कि मैंने एक वाक्य यहां पर रखा है। कौन पढ़ेगा इस वाक्य को? हाँ, क्या लिखा है? यह पतंग है। क्या लिखा है? यह पतंग है। मित्रों, आपको भी मेरे साथ दोहराना है, बोलना है और अपनी कॉपी में इन वाक्यों को भी लिखना है। तो यह पतंग है। दूसरा वाक्य आप देख रहे हैं, वह तोता है। वह तोता है। और ये वाला कौन बोलेगा? हाँ, बढ़िया, ये बिल्लियां हैं। देखिए मित्र, मैं यहां बोल रहा हूं, फिर से एक बार आपको ध्यान से सुनना है। मैं पहला वाक्य पढ़ता हूं फिर से, यह पतंग है। दूसरा पढ़ता हूं, वह तोता है। और ये तीसरा पढ़ रहा हूं, ये बिल्लियां हैं। देखिए, है और हैं, है और हैं। यहां पर बिल्लियां हैं, यानी कि मैं नाक से बोल रहा हूं और ये हैं, तो हमें ये बात भी ध्यान में रखनी है। वे लड़के खेल रहे हैं, वे लड़के खेल रहे हैं। तुम विद्यार्थी हो, तुम विद्यार्थी हो। मैं शिक्षक हूं, मैं शिक्षक हूं। आप डॉक्टर हैं, आप डॉक्टर हैं। मित्रों, यहां देख रहे हैं कि जब हम गुजराती में बोलते हैं तो तुम कहते हैं, लेकिन हिंदी की यह विशेषता है कि जब अपने से बड़ों के साथ बात करते हैं तो मानवाचक शब्द का प्रयोग करते हैं, और यह शब्द है आप। यानी कि जब हमसे हमसे बड़े या बुजुर्ग से बात कर रहे हैं, कोई ऐसी व्यक्ति है जो बड़ी है, तो उसके लिए शब्द प्रयोग होता है आप। और उसके साथ जो है जुड़ता है उस पर भी क्या लगता है मित्रों? अनुस्वार। यानी कि आपको इस प्रकार से बोलना है कि आप डॉक्टर हैं। तो मित्रों ये भाषा की विशेषता है और साथ ही हमारे लिए महत्वपूर्ण बात यह है कि इन शब्दों का वाक्य प्रयोग कैसे करना चाहिए। तो मित्रों इसी प्रकार से आपको दो-दो वाक्य बनाने हैं और अपनी कॉपी में लिखने भी हैं। आपको दो-दो वाक्य बनाने हैं, अपनी कॉपी में लिखने भी है और अपने माता-पिता को या बड़े भाई बहन हैं या आस पड़ोस में जो भी पड़ा हुआ है उसको ये दिखाने हैं। क्यों? क्योंकि हम भाषा शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं। तो मित्रों ये बात हमने यहाँ पर जो भी चर्चा की कक्षा 4 से जुड़ी हुई थी कि हमने इतना इतना तो सीखा ही है और आज हम कक्षा 5 की शुरुआत करने जा रहे हैं। तो कक्षा 5 की जो पहली इकाई है यह भी आपके लिए बहुत अच्छी है क्योंकि इसमें भाषा की बात है लेकिन चित्र के जरिए आपको यहाँ पर भाषा सिखाने का प्रयत्न किया गया है।